आज हम अलग तरीके से बनाएंगे पेड़ा तो देखिए हमने एक बावल घेल ले लिया है और डिड़ बावल के करीब में हमने मैदा लिया है अब मैदे से ही हमने पेड़ा बनाएंगे तो गी में हमने मैदे को डाल दिया अब हम इसको बराबर चलाते रहेंगे देखिए इस तरीके से हम चलाएंगे देखिए घी में मैदा लगभग बराबर मिल चुका है अब ये हमारा पेड़ा रेड़ी हो चुका है अब हम गैस को करते हैं बंद ठंडा होने के बाद हम चेनी और ये पिसी हुई चेनी है आपके पास अगर भूरा ना हो तो ग्लाइंड करके चेनी आप डाल सकते हैं तो मीठा आप कम जाद अपने कोडिंग कर सकते हैं हमने आधा बाउल लिया था बूरा और मिल्क पावडर एक कटोरी और थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे डिरेक्टली सारा नहीं डालेंगे अब हम इसमें इलाइची पावडर डालेंगे देखिए हमारा एक टेबल इस्पून के करीम में इलाइची पावडर लिया है अब सभी को हम बराबर मिक्स कर लेंगे तो इस तरीके से हम सभी को मिला लेंगे इस तरीके से आप बनाइए बहुत ही टेश्ट बहुत ही अच्छा स्वाद आता है तो अब हम इसको हटा देते हाथ से मिलाएंगे क्योंकि इसमें गुठलिया है इसलिए हाथ से मिलाएंगे बराबर मिक्स हो जाएगा तो देखिए आप हमारा पेड़ा रेडी हो चुका है अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे पेड़े का सेब हम दे रहे हैं आप कोई भी सेब दे सकते हैं तो देखिए हमने पेड़े का सेब दे रहा है तो यह हमारा पेड़ा रेडी हो चुका है एक एक करके सभी पीसे सम रेडी कर लिए तो अब हम कुछ सूखे मेवे लेंगे काजू बदाम आपके पास जूभी मेवे अबलेवल हो आप ले सकते हैं चुटा चुटा पीसे स करके उपर गार्निस के लिए हम सेट कर देंगे तो देखिए हमने सेट कर रखा है बादाम और काजू तो दोस्तों मेरे द्वारा बताई गई यह मैदे की रेस्पी कैसी लगी यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइब सस्क्राइब बेल आइकन दबाना ना भूले तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बाबाई